हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू दो चैनल कैसे हैं आप सब तो बहुत दिनों से आप लोग मुझे बता रहे थे कि कुछ मैं स्टेशनरी रिलेटेड वीडियो लगे आऊं कुछ पाइनली आज हम करने वाले हैं स्टेशनरी शॉपिंग वीडियो एक चलते हैं सो आगे है हम हमारे फर्स्ट इस्टिनेशन पर और यहां पर ना समुझे ना यह दिखी यह है कलर पैंस एक्चली यह मुझे पता नहीं था फिर रीट करते करते पता चला कि यह ना फिर टीशर्ट पर भी हम कर सकते हैं लाइक हम क्लोथ पर डिजाइन करते हैं वो जनरली और से करते हैं जो लाइक पेंट ब्रस्ट सेहमें करने पड़ता है इस श्केच्च पेंस टाइब है उसे से में करने हैं साइधिंक यह बहुत मस्टेशनर यह ना फिर देखते हैं यह देखिए इसमें यहां पर इस तरह से लिखा हुआ भी है तो यह दनो है मेटलिक कलर पैंस पर नीअं फजरी आ फिर एन वो ग्राफिक पेंस है ग्राफ़ पेंस एकडमे फाइन पोंट वाली बदूस्टर कलर से और यह क्या हैे है यह है मेटालिक मारकर्स और उसके नीचे यह है आउडलाइन पैंस जो हमने लास्ट वाउ यह मस्ता है यह देखिए मुमा का यह बहुत से डिफरेंट डिफरेंट कलर्स है तो मैं है उसे डिफरेंट वाले चाहिए भी थे इसमें काफी ओड ओड है कलर्स हां और वैसे ऐसे ओड ओड कलर्स मेरे पास नहीं पैंसिल कलर्स में यह 24 का सेट और इसमें साथ मेना ऐसे पीछे एरेजर भी आता है फिर यह है पेस यहां पर अलग अलग डेकोरेशन टाइप इसे कुछ चोटे-चोटे बीड्स भी है कुछ हाँ वह ब्रेसलेट वगेरा के लिए भी है यह न मुझे एक मस्त मिला तो हम यह वाला ले रहे है स्टेशनर इसकी शॉपिंग करने आया है और यह सब देखना कैसे रह सकता है लाइक फिलहाल कुछ कमपास या पाउस लेना नहीं है बट मुझे इस तरह से नियू नियू तिंग्स देखना काफी अच्छा लगता है विगस कंटिनेशले मार्केट बे कुछ न कुछ नियू तिंग्स तो आती रहती है हर एक कैटेगरी में मदब सिफ मुझे नहीं मुमा को भी ऐसा बहुत मज़ा आता है राइक नियू नियू तिंग्स को एक्स्प्लोर करना कुछ कुछ लोग ऐसा भी करते है राइक उनको ऐसा ज़्यदा पसंदा है कि जो चीज़ चाहिए वो स्टेट पर जाके लेके आता है बट मुझे और मुमा को ना exploring में ज्यादा मज़ा आता है like हम शॉप में जाते है and new new things देखते भी है और हमें जो चाहिए वो साथ में लेते भी जाते है and ये देखिए मुमा निया बर क्या देखा बहुत से stickers and उसमें से ना amusement park वाला ट्री वाला वो सब stickers काफी अच्छे अच्छे थे and मैं भी देखती जा रहे थी फिर मुमा को ना ये दोनों stickers काफी अच्छे लगए मतलब वैसे design almost similar है but वैसे different है but मुमा को इस type की design काफी अच्छे लगई तो मुमा ने कहा ये दोनों तो लेने ये लेने है and I think अब आपको पता चल गया होगा कि मैं इन stickers का क्या करने वाली हूँ तो भी मैं आपको घर पे जाके बताऊँगी कि मैं क्या करने वाली हूँ फिर यह न ये कुछ rotating crayons है and ये erase भी हो सकता है so एक try करके देखते है generally crayons या oil pastels यूज करते वक्त hand हमारे थोड़े से खराब होता है न तो इसमें वैसा नहीं होगा so ये crayons अच्छ लगे तो हमने सुचा कि ये भी ले लेता है erase हमारे normal eraser से erase हो जाएंगे तो ऐसी can be erased दो ये इसे दूसरे भी है फिर बस मैं देखती जा रहे थी कि कुछ ऐसा है जो मुझे लेना है like लिस्ट में तो यहाँ पर वो set में कुछ कुछ चीज़ा आती है na domes के set में वो मुझे मिली तैन ये body special है like इसमें pencils आती है आपका नेम क्या है? angel okay आपका अच बर्ड़े है वैसा कहा ना आपके so happy birthday and you have to leave okay thank you अब जाते है हमारे दूसरे destination पर यहां पर यह दाइरी का section हता है यह मुमा देख रहे है कुछ different type की sketchbook कितने pretty sketchbook है ना और वैसे भी इसका shape भी है round and इसे एक बड़ी size भी है और फिर कुछ हाँ यह decoupage paper है इसको फिर मुझपोच से लगाना होता है ना फिर यह water transfer sheet इसको ना water थोड़ा थोड़ा इसे sponge मिले के apply करके फिर इसकी पूरी की पूरी design transfer हो जाती है तो I think amazing रहेगा यह actually ऐसा मेरे पास है नहीं तो वही हम design देख रहे है by the way यह है हमारा next destination वैसे आपको इन में से कौन से डिजाइन सबसे ज्यादा बसंद आई और यहां बेना में scrapbook चाहिए तो वह मंड़े को मंड़े कि सो मंड़े या फिर ट्यूजडे नेक्स्ट विक हम लेके जाएंगे यहां से डाइरी बगेरा तो सच कुछ लेना नहीं बहां पर और स्क्रेप बुक देख रहे थे और हां वह लेने थी वह ब्रश्पेंज कुछ खतम हो गई है वह देख लेता है वैसे यहां पर ब्रश्पेंज का कलेक्शन भी काफी अच्छा है लेकिन मुझे जो एक्ज़र लिचाहिए ब्रश्पेंज जो मैं अभी यूस करती हूं वह फिनिश हो गई है तो वह वाली यहां पर नहीं थी वह भी आ जाएगी नेक्स्ट वी और जो ब्रश्पेंज यह भी आने वाली है मंडे को और यहां पर देख लेता है कुछ स्टिकर्स एंड यहां पना स्टिकर्स का विरेशन काफी डिफरेंट एंड अलग-अलग है और ज चब कुछ ढूब करना रहता है बागी सब कुछ उपर प्रिंटेड होता है तो काफी मस रहता है टो मुझे वैसे सब कुछ डियाइवे करना पसंद है कार्ड में यह स्टिकर मुझे काफी पसंदाया यह ने गलिटर स्टिकर्स है आईस्क्रीम, डोनट, केंडी और बहुत क स्टिकर्स में से एक टाइप का स्टिकर मेरे पास है अगर आपको पता है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं एंड कुछ ऐसे भी डिफरेंट थीम पर बड़े वाले थीम पर एंड लाइक तट तो वह भी मैं और मॉमा देख रहे थे क्योंकि यह अभी अभी कुछ दिन पहले ही आया है तो स्टिकर्स में हम यह ले रहे हैं फिर यह स्टिकर्स दीयां यह दुनें के लिए हैज इन वाशी टेप में यह दोने इसम में लिप्स्टिक है नहीँ और नहीं हैं इस टैप, तो यहां से हमें जो जो लिस्ट में लेना था वो सब कुछ आ गया है तो वह सब बिलिंग करवा के फिर हम जाएंगे दूसरी डेस्टिनेशन पर यह देखिए यह है वो सारी चीज़े जो हमने हमारा सेकंड डेस्टिनेशन से ले थी अभी हम जा रहे हैं एक और स्टेस्टिन से पॉपिट पी था यह यूनिकॉन वाला पाउच भी था मस्ता है ना यहीं से फाइनली वो स्केच मैंस मिल गई आइम ब्रश पैंस जो हमें चाहिए थी डोनों साइट टिप वाली एंड यह वाली जो मैं यूज करती हूं अभी हम जा रहे हैं गर पर एंड वेट वेट व तो आगे हैं हम कर पर और वैसे ना अभी काफी जादा बारिश भी आ रही है और यह सारी वो सब चीजा है जो हम लेके आया है तो मैं भी देख लेती हूं लाइक एक साथ क्योंकि मुझे फिर शॉपिंग करके आने के बाद हम सबको वैसे एक साथ इस तरह से चीजे देखन को बहुत मज़ा आता है तो मैं आपको भी दिखाती हूं अन्यूपि देख लेती हूं कि आज हम एक जली क्या क्या चीज़ह लेकर आए है तो फर्स्ट अफॉल यह देखिए मैंने आपको बताया था ना यह हम टीशेट पर भी कर सकते हैं तो हम इसे टीशिट पर भी मैं करने वाली हूं स्क्राइबुक का फिर यह ब्रॉश बैंस अरे हां यह वाशी टेप में यूज करने वाली हूं क्रेबुकिंग में तो हां यह जो ब्रॉश के लिए आप वैसे मेने पास आलरेटि डॉस्हार जरू है लेकिन वो अल्मॉस्ट साथी फिनिश होने को आई है तो मुझे वह बहुत कमफरटेबल है तो इसलिए उसी का एक निव बॉक्स लिया आमने यह ग्लू है पेंट ओनिक की तेन यह डेकोरेशन के लिए है एक चलिए कहां पर यूज करूंगी इसे वह तो नहीं पता लेकिन यूज जरूर करेंगे फिर यह वो क्रियोंस है जो एरेशिबल है फिर यह है कलर पैंसिल्स एंड इतने सारे डिफरेंट कलर वेरियेशन जैना तो जो हम सबसे पहला इसे ड्राइंग करेंगे वह भी अफ्कॉस मस्त ही करने वाल है फिर यह ना वाटर ट्रांसफर शीट है एंड आई थिंग आपको पता होगा यह हम कैसे करते हैं सब उस आपको नहीं पता है तो जब मैं करूंगी तब अफको साफ को बताऊंगी अब मिन आप से शेर करेंगी फिर यह ना मोज पोज है तो यह हम जब यह ड़कीपोज करेंगे ना एंडिक्युपेच पेपर से कुश करेंगे तो सब्स यह सारे स्टेशनरी होगा और मिलता है कल थैंक यू सो मच पर वाचिंग। बाई बाई